हेलो माई दियो फ्रेंड्स वल्कम बैक ट्यू एवर्ग्रीन बुटीक और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए दो सेट लेके आई हूँ इंडियन सूट्स है पाकिस्तानी सूट्स की इंडियन कॉपी है फैब्रिक बहुत फाइन है इंड्रोइड्री भी बहुत आपको रियौन का फैब्रिक मिलेगा और रियौन फैset के साथ दुपाट्टा मसलीन कॉतन रहेगा थुरा हैवी पाटिव ये सूट्स है कॉटण मेगरह्पा है और त॑ रंग्रेज की इस दुत से वह एंब्रोइड़िट पैचलें किसे ना हे और उच्पर्ण्त और करने क है गुगल पे फोन पे पेटियम नेज बैंकिंग एंज एफटी देखें पहले मैं आपको एक ग्रीन सूट दिखा रही हूं यह इसमें सारे पैचेज हैं जहां की भी पैच होंगे वह मैं आपको भी चैक करके बता दूंगी यह पैचेज निकले हैं इसमें बाटम प्लेन रह यह शोट का बैक साइड है उपर तक इस तरह का प्रिंट आ रहा है और साइड में यह स्लीव जा गया है और यह कॉटन फाब्रिक है लेलन नहीं है लेलन कॉटन नहीं है कैमरिक कॉटन फाब्रिक है और यह फ्रैंट साइड हो गया प्लेन बाटम है इसका अब ये पैचेज है एक दामन का पैच है ये इस तरह से फ्रेंट साइड के उपर आने है यहाँ शोर्ट के उपर और ये वाले एक दामन और एक स्लीव्स का पैच है कि मैं आपको शिफॉन दुपट्य के डिजाइन देखा रही हूं कॉटन भी सेम मिलेगा सेम प्रेंट होगा इस तरह से शिफॉन दुपट्टा और शिफॉन भी नॉन स्लिपरी है दुपट्टा इस शिफॉन में दुपट्टा हो गया है यहाँ से आप इसका ले सकते हैं अब यह है वाइन कलर है यह इसके पैचेज आ गए बॉटम प्लेन है इसमें सभी में बॉटम प्लेन रहेगा यह इसका डिजाइन है बैक साइड का साइड में स्लीव्स है यह फ्रंट साइड हो गया अब इसके पैचेज देख लेते हैं बॉटम मैंने आपको दिखा दिया था प्लेन था इसमें देखे एक यह निकलाइन का पैच है फिर यह दावन और स्लीव्स का पैच आ गया और यह आप चाहें तो शोर्ट के बैक साइड के उपर बैकने कलाइन के उपर लगा सकते हैं या फिर आप इसको अपने अकॉर्डिंग जहां चाहें वैसे यह बैक साइड का ही है बैकने कलाइन पे ही अच्छा लगेगा इन्होंने तो शोर्ट में दामन में दिया वा है लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसका प्रिंट ऐसा है तो यह फ्रंट के उपर आ जाए यह बैक साइड नेक के उपर और यह दामन और स्लीव्स का पैच आ गया तो इसमें यह पैच जा कि यहां से आप इसका स्क्रेंशॉट ले सकते हैं कि अभी मोफ टाइप कलर है पर्पल टोन के उपर है यह इसके बैक साइड का डिजाइन आ गया है साइड में यह स्लीव्स है फिर यह फ्रैंड साइड है इस तरह प्लेन बॉट्टम इसके भी पैच देख लेते हैं किस तरह के पैच है एक यह निकलाइन का पैच है और यह दामन और स्लीव्स का पैच आ गया दो पैचेज हैं यह दो पटे का डिजाइन तो आप यहां से इसका स्क्रिंशॉट ले सकते हैं अब देखें देखें ब्लू ब्लू सा शेड है यह ब्लू में अलका सा पॉपल टोन मिक्स कर देए उस तरह का शेड आ रहा है यह इसका दामन आ गया बैक साइड का साइड में स्लीव्स है फिर यह फ्रेंट साइड है यह इसके बॉटम का फैब्रिक यह पैचेज है यह निकलाइन का पैच है और यह दामन और स्लीव्स का पैच आ गया यह मैं आपको दुपटा दिखा रही हूँ यह शिफॉन फैब्रिक है सेम प्रेंट सेम केलर आपको कॉटन में मिलेगा तो अब इससे भी साइड करें अब मैं आपको इलाव के सूद दिखा रही हूँ यह रेयॉन फैब्रिक के उपर है मसलीन में दुपटा है एम्रोइड दुपटा मिलेगा यह शोर्ट का डिजाइन देख लिए सब एम्रोइडरी हो रही है आपको जितना भी शोर है सारा रेशम से वर्क है रेशम से एम्रोइडरी है ग्रीन शेड है यह काही ग्रीन कलर है यह स्लीव जा गई एक बार और मैं आपको दामन के एम्रोइडरी दिखा देती हूं इस तरह से सब यह हैवी एम्रोइडरी है दामन के उपर और यह दुपट्टा फोर साइड एम्रोइडेड इसका बॉडर है यह डिजिटल प्रेंट है बागी सारा बॉडर एम्रोइडेड है इसमें तो आप यहां से इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं अब यह ब्लू शेड है यह शॉट का डिजाइन है सब रेशम से एम्रोइडरी है यह स्लीज जा गए यह बतम का फैब्रिक और यह दुपट्टा है यह दुपट्टा आ गया यहां से इसका स्क्रीन शॉट ले सके लिजी अब यह देखें ग्रीन शेड है यह सब एम्रोइडरी हो रही है इसकी स्लीज जागे फैब्रिक बहुत फाइन है रियों फैब्रिक है और यह दुपट्टा है एम्रोइड बॉडर है दुपटे के फोर साइड अब यह लास्ट पीस है पर्पल है यह यह शेड का फ्रांट साइड है सब एम्रोइडरी हो रही है इसके उपर यह स्लीज आ गई यह स्लीज है अभी मैं आपको इसका दुपट्टा और दिखा रही हूँ यह दुपट्टा है तो यह इस वीडियो का लास्ट पीस है अभी आपको जो भी अच्छा लगा हो जल्दी से उसका स्क्रिंग शॉट लें वाट्सिक नमबर पे सैंड करें और प्लीज चानल को लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें थैंक वर वाचिंग मैं चानल टेक केर अला हफीज